सब्सक्राइब कीजिए Prathamesh Jyotish channel को ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो।
आज के वीडियो में हम आपकी राशि के अनुसार आपकी विवाह की आयु क्या होगी, आपकी विवाह किस दिशा में होगा और आपके इष्ट देव कौन है आदि इन सभी बातों के बारे में बताएँगे। और अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा तो इसका कारण क्या है ये भी बताएँगे। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए।
जिन भी व्यक्तियों का नाम दी, दू, च, छ, ज्ञ, दे, दो, चा या ची से शुरू होता है वो मीन राशि के होते हैं। मीन राशि जल तत्व की राशि होती है। मीन राशि के स्वामी गुरु होते हैं। ये द्विस्वभाव वाली राशि मानी जाती है। अगर अब बात करें कि मीन राशि का विवाह किस वर्ष में होता है तो आम तौर पर मीन राशि का विवाह 20 वर्ष से 27 वर्ष तक हो जाता है। इनके विवाह के महीनों की बात करें तो वो फरवरी, अप्रैल, मई, जून के महीनों में इनके विवाह की प्रबल संभावना होती है। दिशा ईशान कोण होती है क्योंकि इनके इस राशि के स्वामी गुरु हैं और गुरु की राशि की दिशा को ईशान कोण माना गया है। ईशान कोण यानी उत्तर और पूर्व की दिशा के बीच, यानी इनकी विवाह ज़्यादातर उत्तर या पूर्व दिशा की ओर होता है। ये मीन राशि के स्वामी गुरु हैं और गुरु के इष्ट देवता विष्णु जी और लक्ष्मी जी होते हैं। वैसे तो इनका विवाह 20 से 27 वर्ष तक हो ही जाता है, लेकिन अगर ना हो तो सप्तम भाव में इनके जो कि विवाह का भाव माना जाता है कुंडली में, उसमें कुछ अशुभ ग्रहों का प्रभाव हो सकता है, जैसे कि शनि, राहु या सूर्य अगर यहाँ पर हैं तो इस वजह से आपके विवाह में बाधा आ सकती है। इसके अलावा आपके जो स्वामी गुरु होते हैं, गुरु अगर सप्तम भाव में नीच के या डिग्री वाइज कमज़ोर होते हैं या मारक होते हैं तो भी व्यक्ति के विवाह में बाधाएँ आ सकती हैं। तो इनको दूर करने के लिए आप बृहस्पतिवार के मंत्र का जाप करें, जो कि ओम ग्राम ग्रीम ग्रौ सह गुरुवे नमः है। अगर ये नहीं कर सकते तो आप ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। इस मंत्रों की संख्या उन्नीस हजार बताई गई है। इसके अलावा अगर व्यापार और नौकरी या फिर विवाह में कोई समस्या आती है तो गुरु के जो देवता होते हैं इष्ट देव होते हैं वो विष्णु जी और लक्ष्मी जी होते हैं। आप उनकी आराधना करें तो आपको इन मुसीबतों से छुटकारा ज़रूर मिलेगा। आप विष्णु सहस्त्रनाम का जाप करें, लक्ष्मी जी ओम महालक्ष्मी ही नमः मंत्र का जाप करें, लक्ष्मी जी की पूजा करें शुक्रवार के दिन, तो आपको अवश्य लाभ होगा। बात करें शुभ रत्न की तो मीन राशि का शुभ रत्न पुखराज होता है। इसके साथ आप मोती भी पहन सकते हैं तो ये एक अच्छा योग बनेगा। लेकिन कोई भी रत्न बिना ज्योतिषी की सलाह के नहीं पहनना चाहिए। किसी भी योग्य ज्योतिषी की सलाह लेकर ही आप मंत्र को धारण करें तो अच्छा रहेगा। आशा है वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तब लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।